राजस्थान सरकार के पहले पूर्ण बजट सत्र के दौरान विधानसभा अध्यक्ष Vasudev Devnani ने कांग्रेस विधायक mukesh bhakar को छह महीने के लिए निलंबित करते हुए सदन की कार्रवाई अनिश्चित काल तक के लिए स्थगित कर दी थी। तब कांग्रेस ने भाकर के निलंबन का जोरदार विरोध किया। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. यहां तक कि इसके विरोध में कांग्रेस विधायक पूरी रात सदन के भीतर धरने पर बैठे रहे थे। इनके साथ सात महिला विधायक भी थी। विधानसभा अध्यक्ष Vasudev Devnani का कहना था कि भाकर के निलंबन के बाद भी वो सदन से बाहर नहीं गए। ये सदन का अपमान है, जिसके बाद उन्हें छह महीने के लिए निलंबित कर दिया गया। वहीं कांग्रेस का आरोप है कि सदन में बिना मतदान के ही इनके विधायक को निलंबित किया गया। ये पूरी तरह संवैधानिक है। दरअसल विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली विशेष स्थगन प्रस्ताव लाए थे। टीकाराम जूली ने कहा था कि एक जुलाई से भारतीय न्याय संहिता लागू हो गई है। उन्होंने कहा था कि राज्य सरकार ने बारह जिलों में राजकीय अधिवक्ता नियुक्त किए गए हैं, वो सीआरपीसी के तहत नियुक्त किए हैं, जबकि उनकी नियुक्ति बीएनएस के तहत होनी थी। उन्होंने कहा कि संसदीय मंत्री के बेटे को सरकारी वकील के तौर पर नियुक्ति दी गई। जूली ने इस पर चर्चा कराने की मांग की, जबकि स्पीकर Vasudev Devnani ने चर्चा कराने से मना कर दिया, तो हंगामा शुरू हो गया था। वहीं देवनानी ने मुकेश पर आरोप लगाया कि भाकर ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया, उन्हें उंगली दिखाई, मार्शल का हाथ पर काट लिया। इसके बाद स्पीकर ने संसदीय मंत्री से कहा कि mukesh bhakar के खिलाफ प्रस्ताव लाओ। हालांकि संसदीय कार्य मंत्री जोगाराम प्रस्ताव नहीं लाए तो मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग प्रस्ताव लाए। हालांकि इसके बाद भी mukesh bhakar बाहर नहीं गए। बाद में उन्हें छह महीने के लिए निलंबित कर दिया गया। भाकर के निलंबन के बाद कहा गया कि उन्हें चार साल के लिए निलंबित किया जाए। खुद mukesh bhakar ने कहा कि अगर स्पीकर चाहे तो मुझे परमानेंट अयोग्य कर दे, लेकिन उनके ऊपर लगाए गए आरोपों का जवाब दिया जाए। लेकिन ये तो इन दो सवालों के पीछे की कहानी है। सवाल है कि आखिर mukesh bhakar अगले चार साल के लिए सदन से निलंबित किए जा सकते हैं, तो जवाब है इसके लिए विधानसभा के नियम इजाजत नहीं देते। दो हज़ार बाईस में महाराष्ट्र के बारह भाजपा विधायक की एक साल के लिए निलंबित कर दिया गया था, जिसके बाद में सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा के इस फैसले को बदल दिया था। अदालत ने कहा था कि एक साल के लिए निलंबित करना किसी सदस्य को सदन से निकालने से बुरा है। कोर्ट ने यह भी कहा था कि ऐसा करना संविधान के मूलभूत ढांचे के खिलाफ है। और दूसरा सवाल है कि विधानसभा के सदस्य को कितने वक्त के लिए निलंबित किया जा सकता है। इसका जवाब है कि किसी भी वजह से अगर स्पीकर को किसी सदस्य को निलंबित करना पड़े तो वह उसे बचे हुए सत्र या फिर आने वाले पांच बैठकों के लिए निलंबित कर सकता है। वही ये नियम भी है कि अगर कोई सदस्य सदन में छह महीने तक उपस्थित नहीं रहता तो उसकी सीट को खाली मान लिया जाएगा। उस पर विधानसभा अध्यक्ष राज्यपाल की अनुमति से अगले छह महीने में नए चुनाव करवा सकते हैं। ऐसे में कांग्रेस भाकर के निलंबन के फैसले को अदालत में चुनौती दे सकती है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।